आईपेल 2023 का पांचवा मैच मुंबई इनियन्स और रॉयल चैनलिजर्स बैंगलोर के बीच में हुआ इस मुकाबले को RCB ने आर्ट फिकेट रहते हुए अपने नाम कर लिया पांच जीतकर पहले बल्लेबास ही करने उतरी मुंबई इनियन्स की टीम के सीने बल्लेबास बेहत कम स्कोर पर आउट हो गए मुंबई के स्टार बल्लेबास रुहित शर्मा, इशान किशन, कैमरें ब्रीन, सूरिकुमार यादव और टिम डेविड पचास गेंदों में सिर्फ 35 रन बना पाए लेकिन मुंबई इनियन्स की तरफ से टीम के एक खिलाडी ने टीम की डोर संभाल ले और उस खिलाडी का नाम था तिलक वर्मा तिलक वर्मा ने RCB के खिलाव 46 गेंदों में नाबाद 84 रन की पारी खेली तिलक वर्मा ने अपनी शांदार पारी में कहीं ऐसे शॉट्स खेले जिसे देखकर सभी फैरान रह गए और उनमें से कुछ शॉट्स तो ऐसे थे जिनने देखकर महिंदर सिंग धोनी की याद आने लगी तिलक वर्मा ने अपनी पारी की 46 वी गेंद पर महिंदर सिंग धोनी की याद बिला दी उन्होंने इस गेंद पर हेलिकॉप्टर शॉट लगाया और गेंद सीधे जाकर स्टैंड्स में गिरी इस शॉट को देखकर महिंदर सिंग धोनी की याद सबको एक बार इसलिए और आई क्योंकि कल के दिनी साल 2011 में महिंदर सिंग धोनी की कपतानी में भारते टीम ने वर्ल्ड कप अपने नाम किया था अब आपको तिलक वर्मा का ये शॉट कैसा लगा प्लीज कॉमेंट करके ज़रूर बताएगा ये वीडियो पसंद आया हो तो इसको लाइक करें शेर करें और आई पेल की हर अबडेट पाने के लिए ख़वर विबाग को सब्स्राइब करना ना भूले